हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-10 का Lesson-5 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे प्रारंभिक नगरवाद के बारे में। स्टार्टिंग में नगर किस प्रकार से थे, नगर कैसे बने, नगरों का स्वरूप क्या था, नगरों नगर विकास किस प्रकार से हुए, ठीक है, नगर किस तरह से विकसित हो रहे थे, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। इस पूरे लेसन के अंदर में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनकर आता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या होता है, कई बार एग्जाम में भी आपसे पूछा जाता है कि प्रारंभिक नगरवाद के परिचय को दीजिए, प्रारंभिक नगरवाद की जो विशेषता है उसको बताइए, उनके स्वरूप की विवेचना कीजिए, उनकी विशेषता, उसकी जो नगरीय श्रेणी है किस तरह से वो बटे हुए, किन श्रेणियों में बटे हुए हैं उसको बताइए, प्रारंभिक नगरवाद का क्या साक्ष्य मिला, क्या प्रमाण मिला और किस तरह से वो पतन हुए उसको बताइए, जो इतिहासकार है उनके नज़रिए से प्रारंभिक नगरवाद किस प्रकार का है उसको बताइए। इस तरह से कई सारे क्वेश्चंस घुमा फिरा के पूछे जाते हैं, पर सभी क्वेश्चंस का जो आंसर होता है वो एक ही बनता है। आपको जो स्टार्टिंग में मैंने क्वेश्चंस बताए ना, वो सारे क्वेश्चंस को आपको रिपीट करके दोबारा बैक करके 10 सेकंड का आपको दोबारा से सुनना है कि क्या क्या क्वेश्चंस मैंने बोले हैं। क्योंकि कई बार क्या होता है कि मान लो मैंने आपको पढ़ाया कि प्रारंभिक नगरवाद की विशेषता, कि मैंने बोला यही क्वेश्चन आएगा, पर वहाँ पे पूछ लिया कि जो इतिहासकार है उनके नज़रिए से प्रारंभिक नगरवाद किस प्रकार का है वो बताइए। तो आप बोलोगे यार सर आपने तो इतिहासकारों के बारे में बताया नहीं और यहाँ पे इतिहासकार के बारे में पूछ रहा है, तो थोड़ा सा आपको इसके बारे में भी ध्यान रखना है, ठीक है। तो कई सारे क्वेश्चन हैं जो घुमा फिरा के पूछे जाते हैं, पर सबका आंसर एक ही बनेगा, तो उसका भी आपको विशेष ध्यान यहाँ पे रखना है। अब देखो इस लेसन में हम पढ़ेंगे क्या, तो इसमें नॉर्मली हमें पढ़ना है कि एक नगर होता है। नगर मतलब क्या, एक शहर जहाँ पे रह रहे हैं लोग रह रहे हैं, वो किस तरह से विकसित हुआ, उसकी प्रक्रिया क्या थी विकसित होने की, ठीक है, कैसे कैसे विकसित हुआ, उसका स्वरूप क्या है विकसित होने का, ठीक है, विकास की प्रक्रिया क्या है उसको हम पढ़ेंगे, ठीक है, और श्रेणी किस तरह से वो बढ़ते चले गए उसके बारे में यहाँ पे जानेंगे, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट लेसन है। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट रहेगा सभी व्यूवर्स से, अपना नोटबुक लेकर बैठे, जिससे आप जो भी यहाँ पे मैं पॉइंट्स बोलूँ वो आप उसको नोट डाउन कर सके, क्योंकि सारे पॉइंट्स आपके बुक से हैं, तो आप अपनी बुक भी लेकर बैठे जिससे आप इंटरलिंक कर सके, एक दूसरे पॉइंट्स को जोड़ सके कि हाँ ये पॉइंट यहाँ से बुक में से लिया गया है, और आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। एक रिक्वेस्ट और रहेगा यहाँ पे आपसे व्यूवर्स से, अगर आपको ये वीडियो बेनिफिट करती है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है, आपको लगता है कहीं भी या कहीं ना कहीं थोड़ा सा भी हेल्प करती है आपके एग्जाम के लिए, तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है, जहां पर आपको बहुत सारी इस तरह की और वीडियोस टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी, और आपके एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम अच्छे से वीडियो बना पाते हैं और मेहनत कर पाते हैं। इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए आपको तो डायरेक्ट टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए The E Nub का, वहां से भी आपको पीडीएफ मिल जाएगा। चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। जब हम बात करते हैं नगरवाद को, तो नगरवाद होता क्या है, तो मतलब नगरों का स्वरूप, किस तरह से नगर बना उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो नगरवाद को पढ़ते समय हमें तीन चीजें पढ़नी होती है। सबसे पहले स्टार्टिंग में सबसे पहला आता है नगर। नगर होता क्या है, नगर के बाद जो हमारा सेकंड स्टेज आता है वो नगरवाद की स्टेज होता है, और थर्ड स्टेज होता है जो फाइनल स्टेज के तौर पर हम जिसको देखते हैं नगरीकरण को कहते हैं। नगर होता क्या है, नगर एक तरह से शहर को हम नगर के तौर पे देखते हैं, जो ग्रामीण समाज के विपरीत है। मतलब क्या, गांव से एकदम अपोजिट। गांव में क्या है कि सुविधाएं नहीं है, पर नगर के अंदर में सुविधाएं हैं। ठीक है, मैं दिल्ली में रह रहा हूँ तो दिल्ली के अंदर में क्या है कि हर तरह की सुविधा अवेलेबल है, मौजूद है, पर वहीं पर एक ग्रामीण बस्ती के अंदर में जाके रहेंगे तो वहाँ पर उस तरह की सुविधा नहीं मिलेगी। तो मतलब उसके विपरीत स्थिति होती है नगर के अंदर में, शहर के अंदर में। गार्डन चाइल्ड के द्वारा जो नगर की एक धारणा रखी गई, क्या रखी गई धारणा, उन्होंने एक मतलब अपना ओपिनियन रखा नगर को, शहर को निर्धारण करने के लिए उन्होंने एक मापदंड निर्धारित किया। मापदंड क्या था कि बस्ती के आकार का नहीं होगा, मतलब बस्ती जो मापदंड है वो आकार के ऊपर था कि उसका आकार किस तरह का है, नगर का आकार कितना बड़ा है कितना छोटा है, उसके ऊपर में भी उन्होंने एक रखा तरीका कि अगर आकार बड़ा है तो उसको हम नगर के तौर पर मान सकते हैं। जनसंख्या का घनत्व, लोग कितने ज़्यादा हैं उसके आधार पर भी हम बता सकते हैं कि ये नगर है या नहीं है। व्यवसाय संबंधित विशेषता, जो लोग वहाँ पर रह रहे हैं उनकी व्यवसाय, उनके काम को, रोजमर्रा की जो जिंदगी है, व्यवसाय है, उसकी क्या विशेषता है, उसको भी, उसके बेसिस पे भी हम बता सकते हैं कि नगर है या नहीं है। अर्थव्यवस्था में जो एक्स्ट्रा वर्क होते हैं, अतिशेष, मतलब अलग अलग तरह की जो लोगों की उपस्थिति होती है वो किस तरह की है उसके ऊपर भी, भी हम बता सकते हैं। स्मारकीय सार्वजनिक भवन, किस तरह के जो भवन निर्माण है, जो नगर की विशेषता के अंदर में अलग अलग तरह के जो स्ट्रक्चर है वो कैसे हैं उसके बेसिस पे भी हम बता सकते हैं। शासक वर्ग किस तरह का है, वहाँ पे क्या उसकी पकड़ है, किस तरह से रूल रेगुलेशन चलता है, उसके आधार पर भी हम बताते हैं। लेखन पद्धति और यथार्थ विज्ञान, वहाँ पे जो तकनीक है, लेखन पद्धति है, जो कला है, विज्ञान है, ठीक है, विदेश व्यापार है, राज्य संगठन है, इनके आधार पर भी हम बताते हैं कि नगर है या नहीं है। तो नॉर्मली गार्डन चाइल्ड के द्वारा एक पैमाना रखा गया, एक मापदंड रखा गया कि इस आधार पर हम नगरों को डिफाइन करते हैं कि कोई भी जगह नगर है या नहीं है, ये चीज़ें बताती हैं। ठीक है, तो नगर होता क्या है, तो मतलब एक तरह से ग्रामीण का अपोजिट रूप शहर की तरह, ठीक है, जहां पर विकसित है लोग, ठीक है, आकार में बड़े हैं, जनसंख्या में बड़े हैं, व्यवसाय है, ठीक है, और जो अर्थव्यवस्था के अंदर में अतिशेष की उपस्थिति है, जो मतलब अलग अलग तरह के जो क्षेत्र के लोग हैं उसकी उनकी उपस्थिति है, सार्वजनिक भवन है, शासक है, ठीक है, लेखन पद्धति हो गया, विज्ञान हो गया, लेखन कला हो गया, विदेशी व्यापार हो गया, राज्य का संगठन हो गया, इस तरह की चीज़ें उपलब्ध होती हैं शहर के अंदर में, ये माना गया। अब नगरवाद क्या होता है, तो नगरीय होने की अवस्था को हम नगरवाद कहते हैं। जब नगर की ओर बन रहा होता है ना, जो पूरी अवस्था है, किस तरह से प्रोसेस हुआ, उसको हम नगरवाद कहते हैं। ठीक है, तो आज के इस लेसन के अंदर में हम क्या पढ़ेंगे, नगरवाद पढ़ेंगे कि कैसे बना उसके बारे में पढ़ेंगे। और नगरीकरण क्या होता है, नगरीयकरण, नगरीकरण मतलब क्या होता है, पूरी जो प्रक्रिया थी, जो कैसे बना एक गांव के अंदर में, मान लो दिल्ली क्या था, जिस जगह पे मैं रहता हूँ दिल्ली के अंदर में, आज से 10 साल 15 साल पहले यहाँ पे आसपास में खेती होती थी और दूर दूर तक कोई घर नहीं था 15 साल पहले। पर आज के समय में इतनी ज़्यादा रश होती है, इतनी ज़्यादा यहाँ पे ट्रैफिक है, कुछ कहने की बात नहीं। तो क्या बना, क्या बनने की प्रक्रिया क्या थी, धीरे धीरे किस तरह से लोग यहाँ पे घर बनाते चले गए, खरीदते चले गए, आसपास में जो घर मकान रोड थी वो विकसित होता चला गया। इस पूरी प्रक्रिया को मैंने अपनी आंखों से देखा। अगर मैं उस पूरी प्रक्रिया को डिस्क्राइब करूँ तो क्या हुआ, नगरीकरण की प्रक्रिया मैं बता रहा हूँ। पूरी प्रक्रिया मतलब नगरीकरण के अंदर में आ जाती है, ठीक है। होने की अवस्था किस तरह से हो रहा है वो नगरवाद, और होने की पूरी प्रक्रिया नगरीकरण, ठीक है। और जो चीज़ हुआ उसको नगर, ठीक है। समझ में आता है तीनों वर्ड। और इन तीनों वर्ड के ऊपर में ही जो आपका MHI-10 की जो पूरी बुक है ना वो आपको पढ़नी है। तीनों प्रक्रिया के ऊपर में ही पूरी बुक है। और ये जो तीनों टॉपिक है ना, मैं पहले बहुत अच्छे से डिटेल में फर्स्ट, थर्ड, सेकंड और थर्ड लेसन के अंदर मैं करवा चुका हूँ। अगर वीडियो नहीं देखी है तो जाइए प्लेलिस्ट के अंदर में MHI-10 के, वहाँ से वो वीडियो देखिए जिससे आपको डिटेल में थोड़ा क्लियर हो। अब बात करते हैं हम प्रारंभिक नगर की विशेषता क्या होती है। अब मान लो भाई कि नगर तो समझ में आ गया, नगर, नगरवाद, नगरीकरण हमें समझ में आ गया। अब उसकी विशेषता क्या है, खास बात क्या है इसकी? तो कहा जाता है कि नगरीय बसावट में घनी आबादी होती है। जो अब जो जनसंख्या होगी वहाँ पे ज़्यादा होगी। जनसंख्या का केंद्रीकरण माना जाता है कि एक जगह इकट्ठी होगी, केंद्रीकरण होगी। उसका बेनिफिट क्या होता है केंद्रीकरण, और उसका पर्पस क्या होता है केंद्रीकरण का, जनसंख्या का? तो रक्षा आवश्यकताओं के पर्पस से कि एक जगह इकट्ठा रहेंगे तो सुरक्षा करने में आसानी रहेगी। पर्यावरण कारणों से भी कि अगर मान लो कोई बंदा यहाँ है, कोई बंदा वहाँ है, मतलब चार जगह अलग अलग लोग रह रहे हैं, ठीक है, तो पर्यावरण को भी नुकसान पहुँच रहा है। अगर एक ही जगह रहेंगे तो दूषित सीमित एरिया के अंदर में ही हम करेंगे, ठीक है, गंदगी सीमित एरिया के अंदर में फैलाएंगे। संसाधनों की उपलब्धता भी बढ़ जाती है। अगर मान लो एक जगह पे ज़्यादा तरह के लोग रह रहे हैं, कोई टीचर है, कोई डॉक्टर है, तो जो संसाधन उनकी क्वालिटी है वो भी इन्हेंस होती है और ज़्यादा उपलब्धता रहती है। धार्मिक केंद्रों के निकट इस तरह के ज़्यादातर हमें चीज़ें देखने के लिए मिलती है, ठीक है। मंदिर हो गया, मस्जिद हो गया, जो भी धार्मिक केंद्र होते हैं ना, वो उसके आसपास में जनसंख्या का विस्तार हमें ज़्यादा देखने के लिए मिलता है, ठीक है। धार्मिक केंद्र हो गया, विकसित केंद्र हो गया, इन सब चीज़ों की जगह पे ज़्यादा, ठीक है। धार्मिक आधार पर भी मंदिर जैसे है वहाँ पे, तो क्या होगा कि वहाँ पे आसपास में लोग बसे पूजा पाठ करने के लिए, उसके साथ साथ में वहाँ पे मंदिर के पास में वो मान लो दुकानें लगी तो वो भी विकसित हुए, धीरे धीरे आसपास का जो क्षेत्र होता है वो विकसित होता है। इस तरीके से भी यहाँ पे देखा गया। घनी आबादी के कारण उपभोक्ता वस्तुओं की मांग बढ़ती है। अब मान लो किसी जगह पे, किसी शहर में ज़्यादा लोग रह रहे हैं एक ही जगह पे, तो वहाँ पे रहने वाले लोगों की उपभोक्ता वस्तु, जो उपभोग कर रहे हैं, जो खाने पीने की जो वस्तु है, उसकी भी मांग बढ़ेगी ना, तो ये भी यहाँ पे देखा जाता है। कृषि के अलावा अन्य आर्थिक कार्यों की भी मांग बढ़ती है। ये नहीं कि सिर्फ आप जो लोग रह रहे हैं सिर्फ कृषि खेती करेंगे, वहाँ पे मान लो जाके रह रहे हैं जो लोग, कोई कुछ काम करेगा, कोई कुछ काम करेगा, जो उसकी खासियत है उसके हिसाब से करने लगेगा, तो अन्य आर्थिक कार्य जो थे उसकी भी मांग बढ़ने लगती है। नगरों में गैर कृषि कार्यकलापों का विकास होता है। जो नगर होते हैं, जैसे दिल्ली में मैं रह रहा हूँ, आप मैं गाँव में जब था तो गाँव में क्या होता था कि ज़्यादातर लोग, हर सेकेंड पर्सन जो था वहाँ पर खेती में लगा हुआ है। हर सेकंड पर्सन क्या, हर घर में खेती ही हो रही है, ठीक है। मेन पर्पस ही क्या है कि खेती हो रही है, वो कोई साग सब्जी कुछ ना कुछ उप, पैदावार कर रहा है और वही खा रहा है। पर नगर के अंदर में क्या होता है कि कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई लेबर है, कोई कुछ है, कोई कुछ है, तो क्या होता है गैर कृषि कार्यों का यहाँ पे विकास होता है और वहाँ पे उसका इंपॉर्टेंस ज़्यादा रहती है, ठीक है। हर घर में यहाँ पे क्या है कि कोई बंदा डॉक्टर है, कोई कुछ है, कोई कुछ है, तो हर तरीके से यहाँ पे देखने के लिए मिलता है।
गैर निर्वाह कार्यकलापों की मांग बढ़ती है। गैर निर्वाह मतलब क्या? निर्वाह कहा गया उन चीज़ों को जिनके बेसिस पे आप जीवन को व्यतीत करते हो, जीवन को आगे चलाते हो, जैसे कृषि कार्य के अंदर में। पर यहाँ पे क्या होता है कि गैर निर्वाह तरीके, जो अलग अलग तरीके, जैसे मान लो कोई बढ़ई है, ठीक है, कोई कारपेंटर है, कोई पेंटर है, ठीक है, अलग अलग तरह के जो उनकी खासियत है, शिल्पकार है, तो गैर निर्वाह कार्यकलापों की मांग शहरों के अंदर में, नगरों के अंदर में बढ़ती चली जाती है, ठीक है, वहाँ पे मांग बढ़ता है। घनी आबादी वाले क्षेत्रों में जो श्रमिक होते हैं, जो लेबर होते हैं, उनको अधिक रोजगार की उपलब्धता मिलती है, क्योंकि वहाँ पे अलग अलग तरह के कार्य चल रहे होते हैं। गांव के अंदर में देखोगे कोई लेबर आपको ऐसा नहीं मिलेगा, जैसे यहाँ पे दिल्ली के अंदर में मैं हूँ तो हर मोहल्ले के अंदर में एक आपको लेबर चौक मिलेगा जहाँ पे लेबर सब बैठे होते हैं और वहाँ पे वो अपने काम के लिए इंतजार करते हैं, जिसको जरूरत होती है लेबर की वहाँ जाता है और लेकर आता है। पर आप गाँव के अंदर में जाओगे, ग्रामीण व्यवस्था के अंदर में जाओगे तो वहाँ पर इस तरह की उपलब्धता नहीं देखने के लिए मिलती है, क्योंकि वहाँ पर रोजगार क्या है, बहुत सीमित है, वहाँ पर लेबर वर्क भी बहुत ज़्यादा सीमित है, इसके कारण से वो शहरों के अंदर में ज़्यादा देखने के लिए हमें मिलता है। तो घनी आबादी वाले क्षेत्रों में क्या होता था, श्रमिकों को अधिक रोजगार की उपलब्धता रहती है। कृषि ना करने वाले लोगों के लिए द्वितीय कार्य के तौर पे, सेकेंडरी वर्क के तौर पे देखा जाता है, जिसमें प्रशासन हो गया, ठीक है, शिल्प उत्पादन हो गया, यहाँ पे सिर्फ नहीं है शिल्प उत्पादन है, और धार्मिक अनुष्ठान जैसे कार्य के अंदर में सम्मिलित होते हुए देखा जाता है। श्रम विभाजन की स्थिति उत्पन्न होती है। श्रम विभाजन मतलब क्या, कामों का बट जाना, ठीक है। अब गांव के अंदर में क्या होता है कि सभी व्यक्ति एक ही तरह के कार्य में लगे हुए, पर शहर के अंदर में क्या होता है कि जो जिसकी खासियत है उसके हिसाब से वो कार्य कर रहा है, तो श्रम का विभाजन हो जाता है, श्रम जो है ना बंटता चला जाता है, ठीक है। अब मैंने पढ़ाया, लैपटॉप पे आपको वीडियो बना रहा हूँ, तो लैपटॉप किसी और ने बनाया, मैं वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, मुझे पैसे कोई और दे रहा है, आपको कोई और दे रहा है, मतलब उस तरह से सबका जो काम है ना वो बढ़ता चला गया। तो श्रम का किस तरह से विभाजन हुआ वो यहाँ पे नगरों के अंदर में देखा जाता है, पर गाँव के अंदर में श्रम विभाजन जैसी व्यवस्था नहीं मिलती है। गैर खाद्य उत्पादकों उत्पादकों का में सहायक, जो मतलब कृषि के अलावा जो अन्य वर्क होते हैं ना उसमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा सहायता मिलती है, आगे विकसित हुआ जाता है, उसका विकास होता है, ये देखा जाता है। समाज में मंदिरों की भूमिका प्रेरणा प्रेरक शक्ति के रूप में कार्य करती है। जो मंदिर मंदिर होते हैं, ठीक है, जो भी आसपास में धार्मिक अनुष्ठान जैसी जगह होती है, उनका बहुत ज़्यादा प्रेरक शक्ति के रूप में कार्य करते हैं। मंदिर द्वारा नगरवाद का विकास, जो मंदिर जैसी व्यवस्था होती है उसके कारण से भी माना गया कि नगरवाद, जो नगर जैसी व्यवस्था है, जो नगर बन रहा है, उसका विकास होता है। अव्यवस्थित समुदाय कृषि छोड़कर अन्य विकल्पों के लिए प्रेरित होते हैं। जो दूसरे समुदाय थे, ठीक है, वो कृषि को छोड़कर, अव्यवस्थित समुदाय मतलब क्या, जो फिक्स नहीं है, जो सुटेबल नहीं है, जो एक जगह स्थिर नहीं है, स्थिर समुदाय नहीं है, ठीक है, जिनके पास अपना कृषि करने का साधन नहीं है, प्रॉपर जरिया नहीं है, तो वो क्या करते हैं, कृषि को छोड़कर दूसरे की ओर बढ़ने बढ़ते चले जाते हैं। आज के समय में जो लेबर फोर्स है वो लेबर जैसा काम क्यों कर रहा है? अगर उनके पास मान लो बहुत बड़ी ज़मीन होती तो वो अपना खेती वेती का ही काम करते, गांव में ही करते, कहीं कुछ और करते, पर वो लेबर वर्क के लिए क्यों प्रोसेस हो रहे हैं? क्योंकि वो अव्यवस्थित समुदाय से बिलोंग करते हैं, उनके पास उस तरह की जर ज़मीन नहीं है कि वो उसको लीड कर सके। तो उसके कारण से क्या करते हैं, कृषि छोड़कर अन्य विकल्पों की ओर जाते हैं, जहाँ पे लेबर के लिए कोई कर रहा है, कोई फैक्ट्री में कर रहा है, कोई कहीं कुछ कर रहा है, कोई ड्राइवर है, कोई सिक्योरिटी गार्ड है, कुछ भी अलग अलग जो वर्क कर रहा है ना, तो क्या है, कृषि छोड़कर अन्य विकल्पों के लिए वो प्रेरित होते हैं नगरों के अंदर में, जबकि गाँव के अंदर में ऐसा नहीं देखा जाता है। ठीक है, जनसंख्या केंद्रीकरण का सामाजिक संबंधों पर प्रभाव। जनसंख्या क्या होता है, केंद्रीकरण हो जाता है। केंद्रीकरण मतलब क्या, एक जगह आ जाती है, इकट्ठा हो जाती है एक जगह, और उसका प्रभाव जो है सामाजिक संबंधों पर भी देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे एक इतिहासकार आते हैं रॉबर्ट एडक्सन करके आ जाते हैं, वहाँ पे कहते हैं मेसोपोटामिया समाज के अंदर में जो भूस्वामित्व था, जो जमीनों पे अधिकार था, शिल्प उत्पादन था और अन्य व्यवसाय क्या था, वंश आधारित समूहों द्वारा लीड किए जाते थे, ये देखा गया। वंशानुक्रम जो थे ना, वंश के आधार पर, जो वंश के आधार पर होता था वंशानुक्रम, ठीक है, वो व्यवसाय संगठित थे, मतलब क्या एक जगह इकट्ठे होते थे, संगठित होते थे, संगठित क्षेत्रों के तौर पे उन्हें जाने गए। ठीक है, जोनाथन के द्वारा, यहाँ पे इतिहासकार है जोनाथन, उनके द्वारा कहा गया कि भारतीय उपमहाद्वीप में जातीय प्रत्येक क्षेत्र में अलग-अलग रहती थी, अलग-अलग जाति व्यवस्था के आधार पर भी कार्य किया जाता था। हर एक जाति के हिसाब से कार्य भी बटा हुआ था कि ये कार्य इस जाति के हिसाब से, तो वो भी देखने के लिए मिलता है। इसी प्रकार की स्थिति हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में भी देखने के लिए मिलती है। देखो अब ये जो पूरा मैं आपको बता रहा हूँ ना, आप अब ये लास्ट वाला लाइन है, मैंने इसको जानबूझकर लास्ट में लिखा, जबकि आपकी बुक में कहीं और दे रखा था। यहाँ पे हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में भी सेम स्थिति देखने के लिए मिलती है। तो जो स्टूडेंट अच्छे से पढ़ रहा है, जो एमए का स्टूडेंट है, एमए के लिए एलिजिबल है, तो उसके माइंड में क्वेश्चन जरूर आना चाहिए कि क्या ये सारी चीज़ें हड़प्पा के बारे में बात नहीं कर रहे, तो किस टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं। ठीक है, आपके माइंड में क्वेश्चन जरूर आना चाहिए जब ये कहा जा रहा है कि ये सारी चीज़ें हड़प्पा में भी मिलती है, जबकि हम बात करते हैं कि भारत के अंदर में सिर्फ हड़प्पा जैसे स्थल ही है, तो हड़प्पा से पहले भी क्या इस तरह की स्थिति रही होगी, नगर थे? तो बिल्कुल हाँ, इतिहासकारों के मुताबिक ये कहा जाता है कि हड़प्पा से पहले की जो स्थिति थी वहाँ पर भी नगरों के साक्ष्य मिलते हैं। ठीक है, वहाँ पर भी अंदाज़ा लगाया जाता है कि ऐसे ऐसे चीज़ें रही होंगी, संभावना रहा होगा नगर व्यवस्था का। तो ये जितना भी इसमें पढ़ रहे हो ना, प्रारंभिक नगरवाद, प्रारंभिक नगरवाद, उसके अंदर में हम हड़प्पा से पहले के समय की बात करते हैं कि हड़प्पा से पहले की स्थिति क्या रही होगी। और इसका जो टाइम पीरियड आप बताओगे, ठीक है, इसका जो टाइम पीरियड रहता है 3500 से लेकर 2600 ईसा पूर्व का टाइम पीरियड रहता है। चलो यहाँ पे क्वेश्चन ऑफ द वीडियो में आप सभी स्टूडेंट्स के लिए छोड़ना चाहूंगा, हड़प्पा का जो समय काल है, जो टाइम पीरियड है, वो क्या है, हड़प्पा को हम कब से कब तक का मानते हैं? तो चलो स्टार्टिंग का कुछ हिंट दे देता हूँ। 2600 से शुरू होता है, 2600 से लेकर कब तक का समय काल हड़प्पा के लिए माना जाता है, ये आप कमेंट करके बताइए। देखते हैं कितने स्टूडेंट्स को पता है इसका आंसर। और नॉर्मली मैं सच कहूँ तो ये आपको आठवीं क्लास के अंदर में हड़प्पा सभ्यता जब पहली बार आप पढ़ते हो, थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करते हो, तभी आपको बताया जाता है। और आठवीं से पता नहीं आपने 800 बार पढ़ा होगा हड़प्पा सभ्यता के बारे में। ठीक है, तो ये तो ये पूरा जो समय काल आप पढ़ रहे हो ना, ये हड़प्पा से पहले के हिसाब से बताया गया इतिहासकारों के नजरिए से। चलो अब हम यहाँ पे बात करते हैं नगरों का उदय किस प्रकार से हुआ।
नगर बने कैसे? तो जो इतिहासकार है, पुरातत्ववेदा हैं, जो इनको पुरा पुरानी चीज़ों को स्टडी करते हैं, वो कहते हैं कि बेलन दर, बोलन दर्रा, बोलन दर्रा क्या होता है, एक तरह से जो पहाड़ों के बीच में जो छोटे छोटे पासेस बने होते हैं ना, उसको दर्रा के तौर पे बोलते हैं। बोलन दर्रा की तलहटी में नवपाषाण ताम्र पाषाण बस्तियों के मैदानी क्षेत्रों क्षेत्र कांची में का, कांची में मेहरगढ़ तक मानते हैं। ठीक है, जो पुरानी बस्तियां थी ना वो कहाँ कहाँ तक फैली हुई थी, तो बोलन दर्रा की तलहटी से लेकर जहाँ पे नवपाषाण और ताम्र पाषाण की बस्तियां मिली, ठीक है, और मैदानी क्षेत्र कांची में मेहरगढ़ तक मानते हैं। जो मैदानी क्षेत्र कांची था उसको लेकर मेहरगढ़ तक पूरा ये जो बस्तियों का स्वरूप को मानते हैं। अब बोलन दर्रा होता क्या है, तो बोलन दर्रा है कहाँ, तो बोलन दर्रा पाकिस्तान में बलूचिस्तान का एक प्रमुख दर्रा है जो केटा और जोकाबाद से जोड़ता है। देखो बोलन, आपको पता होगा कि हड़प्पा सभ्यता जो पड़ता है वो आज के समय में पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान, ठीक है, इन सब जगहों पे पड़ता है। ठीक है, पूरा जो क्षेत्र है हड़प्पा सभ्यता का वो इन सब जगहों पे पड़ता है। तो बोलन दर्रा जो हड़प्पा सभ्यता का प्रमुख स्थल में से एक है, ठीक है, तो बोलन दर्रा वाले साइड में पड़ता है जहाँ पे पाषाण बस्तियाँ मिलती है हमें, नवपाषाण और ताम्र पाषाण की बस्तियाँ हमें देखने के लिए मिलती है, जहाँ पे ये जो पूरा ये स्वरूप है जो हड़प्पा सभ्यता से पहले का इशारा करता है कि हड़प्पा सभ्यता से पहले की ये बस्तियाँ रही होंगी। ठीक है, यहाँ पे बताया भी जाता है कि इन बस्तियों के अंदर में हड़प्पा बस्तियां को शामिल नहीं किया जाता है। हड़प्पा के आसपास का क्षेत्र है पर इसमें हड़प्पा की जो बस्तियां थी, जो प्रमुख बस्तियां हड़प्पा की, उसको शामिल नहीं किया जाता है। ये कहा जाता है कि हड़प्पा के पहले के शहर थे, पूर्ववर्ती शहर के तौर पे इनको जाना जाता है। इनका जो काल है वो 3500 से लेकर 2600 ईसा पूर्व का काल माना जाता है। ठीक है, 3500 से लेकर 2600 ईसा पूर्व का काल माना जाता है। हड़प्पा सभ्यता जो स्टार्ट होता है वो 2600 से स्टार्ट होता है। आपको वीडियो में बताना है कि कब तक चलता है। ठीक है, यहाँ पे देखते हैं कितने लोगों को आंसर पता है। हड़प्पा सभ्यता की जो विशेषता है इसके अंदर वो मौजूद नहीं है। ये कहीं सोचो कि दोनों में सिमिलर विशेषता और खासियत तो ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पे अलग विशेषता यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। ये अधिकांश स्थानीय समाज से प्रेरित होता हुआ दिखता है। जो आसपास का जो समाज होगा, सोसाइटी होगा, उससे हमें लगता है कि इंस्पायर होते होंगे लोग और उसकी ही खासियत यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। स्थानीय रूप से उपलब्ध सामग्रियों का प्रयोग किया जाता रहा होगा। ठीक है, ये माना जाता है कि जो आसपास में उपलब्धता रही होगी जिन चीज़ों का, उसी का उपयोग करते होंगे। बुनियादी निर्वाह के लिए गेहूं और जौ पे निर्भर होंगे ये भी। ठीक है, घरों के निर्माण के लिए ईंटों का उपयोग किया जाता होगा। नगरवाद की प्रक्रिया दीर्घकालिक और क्रमिक थी। ऐसा नहीं था कि नगरवाद की जो प्रक्रिया थी एक से दो दिन में बन गई, आज बनाना शुरू किया, कल बनकर तैयार हो गया। वो चीन की तरफ कार्य नहीं कर रहे थे। नगरवाद की प्रक्रिया मानेगी कि कई शताब्दियों के बाद जाकर कंप्लीट होती है। ठीक है, नहीं एक दिन में दो दिन में नहीं होता, कई शताब्दी लग जाती थी, मतलब कई सौ सौ साल लग जाते थे एक नगर को पूरी तरह से बनने में और उसको विकसित होने में।
नगरवाद का जो बसावट है, परिवर, परिवर्तन, परिपक्व, मतलब वो जब तक मिच्योर होते हैं हड़प्पा की ओर बदलते हुए संकेत देते हैं। जब धीरे धीरे वो मिच्योर होने लगते हैं तो जिस तरह का हड़प्पा हमें मिला उस तरह से उसके संकेत भी मिलते हैं कि उस तरह से बदले होंगे परिपक्व होते समय, मिच्योर होते समय। मिच्योर हड़प्पा, परिपक्व जो हड़प्पा है, नए स्थलों की प्राथमिकता दी गई है। जो मतलब नए जो हड़प्पा की जब खोज की जा रही थी तो उसमें जो नए नए स्थल थे उनके ऊपर में ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई कि ये चीज़ें हड़प्पा को डिफाइन करती हैं। सिंधु घाटी में तीव्र गति से नगरीय विकास देखा गया, ठीक है। बाकी जगहों से मुकाबले में जो सिंधु घाटी का पूरा जो इलाका था वहाँ पे बहुत तेज़ी से नगरीय विकास माना जाता है। नगरवाद के प्रारंभ में मोहनजोदड़ो जैसी बसावटें देखने के लिए मिलती हैं, जिसमें पक्की सड़कें, जल निकास प्रणाली और आदि चीज़ों को यहाँ पे देखा जाता है। और भी जो भी है, जो सिंधु घाटी मोहनजोदड़ो में जो बसावटें मिली थी उनकी जैसी यहाँ पे देखने के लिए मिलती है, जैसे नालियों का निर्माण, पक्की सड़कों का निर्माण, जल निकास जैसी व्यवस्था, ठीक है, चबूतरों का निर्माण, इस तरह की जो व्यवस्था थी, नगरीय जो खासियत थी वो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है, जिसके कारण से कहा जाता है कि काफ़ी हद तक सिमिलर थे दोनों की बसावटें, ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूं नगरीय श्रेणियों के बारे में कि नगरियों की श्रेणियां क्या है, किस तरह से उस श्रेणी में बटा हुआ, ग्रामीण श्रेणियां क्या है। तो कहा जाता है कि नगरीय श्रेणी में अनेक प्रकार की बसावटों को शामिल किया गया है, जिसमें नग, नगरीय केंद्र शब्द पुर, द्वार, नगर, ठीक है, दुर्ग के नाम से जाना जाता था, ठीक है। नगर मतलब क्या, शहर, दुर्ग मतलब क्या, बड़ा सा किला, जो बड़ा किला होता है उसको दुर्ग कहते हैं। पुर मतलब क्या, गांव, शहर उसको कहते हैं। तो अलग अलग नामों से नगरीय केंद्रों को डिफाइन किया गया, जाना गया, और उसमें अलग अलग तरह की बसावटें मौजूद थी। बसावट मतलब क्या, किस तरह से नगर थे अलग अलग तरह के। जैसे दुर्ग मतलब होता है किला, ठीक है, जो घेराबंदी वाला किला होता है दुर्ग कहते हैं उसको। पुर मतलब क्या होता है, पूरा शहर। नगर मतलब क्या होता है, शहर। तो इस तरह से अलग अलग तरह से उनको डिफाइन किया गया। नगरीय केंद्रों के नगरीय केंद्रों के संबंध में लिखित स्रोतों का अभाव मिलता है। अब जो नगरीय केंद्र के यही नगरीय केंद्र था उसके बारे में जानकारी के ज़्यादातर स्रोत नहीं है, वो उनके बारे में लिखित कोई स्रोत तो बिल्कुल भी नहीं है, तो उसका अभाव हमें देखने के लिए मिलता है। जानकारी का जो प्रमुख स्रोतों का आधार है वो पुरातात्विक स्रोतों को माना जाता है। जो साक्ष्य मिले कि जो किस तरह से इमारतें क्या थे, उसी को प्रमुख आधार के तौर पर देखा जाता है। नगरीय विशेषता का निर्धारण करने में आकार के साथ साथ जनसंख्या घनत्व बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कितना आकार था, कितना जनसंख्या का घनत्व है, इन मापदंडों के आधार पर नगरीय विशेषता का नगरीय विशेषता को देखा जाता है। छोटे आकार के बसावट में भी नगरीय या धर्म नगरीय का व्यवस्था देखा जाता है, अर्धनगरीय व्यवस्था देखी जाती है। ऐसा नहीं कि सिर्फ आकार अगर बड़ा है तभी न उसको नगर माना जाएगा। कई बार क्या हो जाता था कि छोटे आकार में भी नगरीय व्यवस्था देखा जाता था या उसको अर्धनगरीय, आधा नगर के तौर पे देखा जाता था, जिसमें आधा विकसित है तो आधा नगरीय मान के चल लेते थे वो, ठीक है। शहर को कस्बे से अलग करने के लिए आकार का प्रयोग किया जाता था। अब देखो, शहर और कस्बे में डिफाइन करने के लिए कि भाई नगर बड़े होते हैं तो कहा जाता था नगर जो गाँव के मुकाबले में ना बहुत बड़े बड़े होते थे, तो उस तरह से। पर आज के समय में देखोगे ना, जो शहर है वो छोटा है। दिल्ली आप देखोगे, दिल्ली कितना छोटा सा है बिहार के मुकाबले में, छोटा सा बच्चा। बिहार के अंदर में अगर बिहार की आप एग्जाम्पल लेकर चलो, बिहार के अंदर में दिल्ली जैसे पंद्रह बीस दिल्ली घुसा दो फिर भी बहुत सारा जगह बच जाएगा, ठीक है। पर बिहार के मुकाबले में वो कितना आगे है, यहाँ की घनी आबादी कितनी ज़्यादा है आप वो सोच लो, ठीक है। इतनी छोटी सी जगह में दो ढाई करोड़ तीन करोड़ लोग रह रहे हैं और पूरे बिहार के बिहार के अंदर में छः करोड़ के आसपास में समथिंग में लोग रह रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे चीज़ें भी देखने के लिए मिलती है, ठीक है। आकार के आधार पर नगरीय केंद्रों का निर्धारण नहीं किया जा सकता, ये माना गया, ठीक है। जैसे कि स्टार्टिंग में मैंने बताया था गार्डन चाइल्ड ने क्या बोला कि जनसंख्या के आधार पर, आकार के आधार पर, तो यहाँ पे ये भी कहा गया कि देखो भाई आकार के आधार पर आप बात करोगे तो आकार के आधार पर सही नहीं है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि छोटा आकार में भी बहुत ज़्यादा लोग रहते हैं। आप जनसंख्या के आधार पर बात करोगे वो भी सही नहीं है। कई बार क्या होता है कि एरिया बहुत बड़ा विकसित है, ठीक है, पर वहाँ पर लोगों की संख्या कम है, तो वो भी सही तरीके से डिफाइन नहीं कर सकते। तो अलग अलग पैमाना यहाँ पे रखा गया, ठीक है। कई बार क्या होता है आकार छोटा है तो उसको वहाँ पे अर्धनगरीय के तौर पे माना गया कि आधा ही विकसित हुआ, तो ये भी चीज़ें यहाँ पे देखी गई नगरीय श्रेणी के अंदर के अंदर में, ठीक है। एक लास्ट टॉपिक आता है आपका हड़प्पा नगरों का अंत। इसको आपको खुद पढ़ना है, सेल्फ स्टडी करना है, पर थोड़ा सा मैं यहाँ पे आपको डिफाइन करता हूँ। देखो जब हम बात करते हैं कि हड़प्पा नगरों का अंत किस प्रकार से हुआ, नगर का पतन कैसे हुआ, तो सिंपल सा लॉजिक यहाँ पे आता है कि जो प्राकृतिक आपदाएं रही होंगी स्टार्टिंग में, उनके द्वारा माना गया कि ये इनका पतन हुआ है, ठीक है। जैसे कि हड़प्पा सभ्यता की आप बात करते हो तो जैसे बाढ़ आ गया, भूकंप आ गया, इनके कारण से पतन हुआ होगा, प्राकृतिक आपदाएं। दूसरी चीज़ क्या रहता है, विदेशी आक्रमण, अगर किसी आक्रमणकारी ने क्या पता आक्रमण कर दिया उसके कारण से पतन हो गया। तीसरा चीज़ यहाँ पे देखा जाता है कि मान लो कोई महामारी फैल गई हो उसके कारण से हो गया हो। चौथा चीज़ यहाँ पे देखता है पलायन, क्या पता लोग एक जगह से दूसरी जगह पलायन कर गए हों, तो ये कारण रहते हैं हड़प्पा सभ्यता के पतन के। यहाँ पे अलग अलग इतिहासकारों के द्वारा भी डिफाइन किया गया कि कौन कौन सा इलाका कैसा था, ठीक है, किस तरीके से वहाँ पे परिवर्तन हुआ, उनका टाइम पीरियड क्या था, ठीक है, वो जीवन निर्वाह का तरीका क्या था और किस तरह से वो एक जगह से दूसरी जगह पतन पलायन कर सकते हैं। एक पांचवा तरीका ये भी रहता है कि भोजन का अभाव भी रहता है कि भोजन के कारण से एक जगह से दूसरी जगह चले गए, क्या पता वो चारगाह की ज़िंदगी व्यतीत कर रहे हो, एक जगह से दूसरी जगह चले गए हों। तो अलग अलग लॉजिक्स भी यहाँ पे आते हैं। चारगाह वाला तो फिर भी फिट नहीं बैठता क्योंकि वो खुद घर मकान बना के रह रहे थे, पक्के मकान थे, तो वहाँ पे चारगाह वाला को जो पॉइंट है वो फिट नहीं बैठता, ठीक है। तो अलग अलग यहाँ पे लॉजिक्स दिए गए अलग अलग इतिहासकारों के द्वारा में, तो ये आपको खुद थोड़ा सा सेल्फ स्टडी करना है। नॉर्मल क्वेश्चन मैंने स्टार्टिंग में बता दिया था कि क्या क्वेश्चन आता है, सबका आंसर मैंने यहाँ पे डिफाइन किया कि क्या आंसर बनेगा, अच्छे से आप लिख पाओगे, आई होप सो समझ में आया होगा। और अगर किसी स्टूडेंट को कोई डाउट है कि समझ में नहीं आया मुझे एक बार आप दोबारा बता दो, तो वीडियो को दोबारा देख सकते हो। फिर भी समझ में ना आए तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं कमेंट का आंसर दे दूंगा आपको। नहीं तो आप क्या कर सकते हो, डायरेक्टली मुझसे अगर बात करना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट कीजिए, मैं व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे दूंगा, ठीक है, वहाँ से आप डायरेक्टली ज्वाइन कीजिए, मुझसे डायरेक्टली बात करके पूछ सकते हैं, अपना डाउट सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो के एंड में आप सभी व्यूवर्स से एक रिक्वेस्ट दोबारा मैं करना चाहूँगा आप सभी का कि हमारा दो चैनल है, The E Nub और नब इन्फो। नब इन्फो पे आपको कॉलेज से जुड़ी हुई सारी अपडेट मिलती है, IGNOU से जुड़ी हुई, दिल्ली यूनिवर्सिटी से जुड़ी हुई, आपके एग्जाम से जुड़ी हुई, ठीक है, आपके रिजल्ट से जुड़ी हुई जो भी इन्फॉर्मेशन है वो आपको मिलती है नब इन्फो पे। तो आपको उसको भी सब्सक्राइब करना है और The E Nub पे भी करना है। The E Nub के सब्सक्राइब करने से बेनिफिट ये होगा कि जो भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, एमए कर रहे हो, बीए कर रहे हो, उससे जुड़े हुए जो भी अपडेट है आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी, सारी आपका सिलेबस कवर करवाया जाएगा, ठीक है।
तो ये बेनिफिट The E Nub का है और नब इन्फो पे आपके कॉलेज की अपडेट मिलती रहेगी। तो दोनों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। And friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.